तुसी इस चलचित्र विच वेख रहे हो एक रेल गड़ी पहला अपनी थाते अराम नल खड़ोती है अते फिर ओ आपने आले दो आले दी तुलना विच गतिवान हो रही है ओ थे ही रेल गड़ी विच बैठिया सवारियां गड़ी दे चौगिर दे तुलना विच गतिवान हन अते एक दूजे दी तुलना विच ओ आराम दी अवस्था विच हन हुन तो सी वेख रहे हो एक फुटबॉल आराम दी अवस्था विच है पर जदों खिडारी गेंदनों किक मारदा है ता ओ गती विच आजान दी है इस उधारन विच किष्टी किनारे दी तुलना विच विराम दी अवस्था विच है, हुण किनारे दी तुलना विच उस दी स्थिती बदल रही है, अते ओच चल रही है पर जहडा आदमी किष्टी विच बैठा होया है ओह वी किनारे दी तुलना विच आपने आपनू गती विच महसूस करदा है पर किष्टी विच बैठे दोनों व्यक्ति एक दूजे दी तुलना विच विराम अवस्था विच हन बच्यों मोशन जा गती दे अज दे पाठ विच तो अडास्वागत है तारयां दे चुंड होन जा फिर पुर्मानुआं दे छोटे कन इस दुनिया विच हर चीज गती विच हुंदी है साड़ा अज दा फजिक्स ता विशा काइनेमेटिक्स तो शुरू होवेगा साड़ी रोज मरादी जिंदगी विच फजिक्स ती इस शाखा नाल समंदत उदारन काफी असानी नाल मिल जान दे हन काइनेमेटिक्स विच असी पढ़ देयां की किवे कोई वस्तू किवे चल दी है अतियों गती ते परवावपान वाले किसे बाहरी बालदा परिवर्तन केस तरह कर दी है असी अज अपने आपनों काइनेमेटिक्स ती एक डाइमेंशनल गती बारे ही पढ़ांगे विस्तार वी जान तो पहला मैं तो अडेनाल आज दे सिख्या उदे सांजे कर लवा इस पार्ट दे अंत दे विद्यार्थी जाननगे गती दी व्याक्या साड़े आसपास प्रचलेच वक्री प्रकार्दियां गतियां बारे दसन विच डिस्प्लेस्मेंट जां विस्थापन दी महत्ता एवरेच स्पीड जां ओसफवेग दी व्याक्या प्रवेग जां एकसलरेशन दा विवरन तानू पता है काइनेमेटिक्स दा अर्थ की होंदा है एक ग्रीक शब्द की नैम्या तो बनेया है इस दा अर्थ होन दा है गती Kynematics गती दी पड़ाई है गती दे कारण नूँ जाने बगएर इस इस बारे केवे गल कर सकते हैं किसे गती दी पड़ाई जा उस दे कारणा नूँ dynamics के आजानदा है तुसी जान दे हो गती की उंदी है अपने रोज दे तजर्वेतों असी गती नू इस तरह वेख दे हां कि ओ एक ही वस्तू जान थां ते अपने अरंबक सिती बदल दी है फुजिक्स विच तिन तरह दी गती हुं दी है ट्रांसलेशनल चकरदार ते कंपन गती एक गतीयां एक दूजेतों किमे वक्रियां हन इस लई कुछ उधारन वेख दे हां होंट उसे लकडी दा टुकडा वेख रहे हो जो की एक चुके होई तल दे उपर रख्या गया है एहे ट्रांसलेशनल मोशन दा उधारन है एक गड़ी दा हाइवे सडकते चलना जा फिर एक दराज नू बाहर दी तरफ खिचना एदो में ट्रांसलेशनल मोशन दे उधारन हान पन चकी दे पक्खे दी गती रोटेशनल मोशन जा चकरदार गती दा उधारन हान चात दे पक्खे दी गती वी rotational motion जा चकरदार गती दा ही उधारण है कि तुसी चल दे हो इस साइकल दी गती दी प्रकार बारे 10 सक दे हो साइकल दा चलना ट्रांसलेशनल मोशन हुंदा है अते उस दे पही दी गती rotational motion जा चकरकार गती हुंदी है इस गती नू simultaneous गती वी कहा जान दे है simultaneous motion दा एक होर उधारण देखते है पेच़दी गती, translational गती ते rotational motion जा चकरकारी गती दोहां बारे दासती है जदो आसी एक अजेह स्प्रिंग तो पार नू लटकाऊंदे जा हटाऊंदे है जिस दा एक सिरा फिक्स है ता ओक कुझ-कुझ हिलदा नजर आउंदा है एक कमपन गती जा वाइब्रेशनल मोशन तरसाउंदा है पेंडूलम दे अग्गे पिच्छे होन दी गती वी कमपन गती जा वाइब्रेशन मोशन दा ही एक उधारण है आज दे विशे विच असी ट्रांसलेशनल गती बारे पढ़ांगे किसे वस्तु दी गती बारे पढ़न लई असी वेखांगे कि किवे एक निश्चित समय विच वस्तु अपनी आस पास दी स्थिती नू बदल दी है कोई वस्तु एक डिमेंशन दे विच इकको प्रवेगनाल किवे चल दी है एक डिमेंशनल गती दा अर्थ है गती एक ही सिद्धी लकीर विच हो रही है पामे उत्ते थल्ले पूरब ते पच्चम खब्बे या सज्जे हुन असी एक, दो अते तिन डिमेंशनल गती दे उधारन विखांगे किसे वस्तु दी गती एक डिमेंशनल गती हुन दी है जे ओ वस्तु सिद्धी रेखा विच चल ले कोई वस्तु किसी सपाट तल जा एक प्लेन दे चल दी है तउ धो डायमेंशनल गती होवेगी तरथी सूरज दे आले द्वाले कुम्धी है बिलियड़ दी गेंध बिलियड बोर्ड दे उत्ते कुम्धी है अथे जमीन उत्ते चल्दा फिरदा सप इस दे उधारणां उस वस्तु दी गती तिन डायमेंशनल गती होवेगी जिस विच ओ ना ता सिद्धी रेखा विच होवे अते ना ही प्लेन ते बल्की ओ स्पेस विच होवे उड़धा होय पंची, डड़ू दी गती अते मच्चर दी गती इस दे उधारन हन गती दे पिन पिन पहलवानू समा परवेग वेग विस्थापन अते दूरी वरगियां पोतक राशियां जहां फिजिकल कॉंटिटीज दी मदद नाल समझिया जा सकदा है गलेलियो पहला अजियां व्यक्ति सी जिसने दो फाइंडमेंटल फिजिक्स कॉंटिटीज पाथदूरी अते समा अते दो डराइब फिजिकल कॉंटिटीज वेग यानि विलासटी अते परवेग यानि एक्सलेलेशन नु ब्यान कीता सी गती विच्ट दो परकार दे परिमान हुन देहान एक जो गती दे शुरू दे अते अखीरले बिंदवां ते निर्भर करदा है उसनो विस्थापन जान डिस्प्लेस्मेंट आख्या जानदा है दूजा जड़ा गती दे हर हिस्से ते निर्भर करदा है उ है दूरी हुन असी दूरी अते विस्थापन नू ब्यान करांगे किसे गती कर रही वस्तू द्वारा किसे विस दिशाविच तेह की ते रहा दी लंबाई नू दूरी के आ जानदा है दूरी नू दर्साउन लई पहला ते अखीरला बिंदू काफी नहीं हुन दे दूरी किसे वे दिशाविज तै किते रहा दी लंबाई हुं दी है दूरी गती दे दोरान magnitude of movement नल जुड़ी होई है वस्तू दे किसी दूजी दिशाविज चले जान जान फिर अपना रास्ता बदल लायन नाल इस ते कोई फरक नहीं पैंदा दूरी जा distance scalar राशी जा scalar quantity हुं दी है जे कोई वस्तू कुछ समय गती करन तो बाद अपनी स्तिती ते मुड़ के वापस आउं दी है ता उस दूआरा तै किती गई दूरी सिफर दे बराबर नहीं हुं दी इसनों समझन ले असी एक वस्तू लेंदे हां जो कि गोलाकार पत हुत्ते एक बिंदूतों शुरू होके उत्थे ही आके रुख दी है उस दी स्तिती विच कोई बदलाओ नहीं होंदा पर ओ एक गोलाकारी रहा पूरा कर लेंदी है जिस दा ना आप उस दे केरे जाब पेरिमीटर दे बराबर हुंदा है एक पेरिमीटर दो पाई आर है वस्तू द्वारा तै किती गई दूरी हमेशा पॉजिटिव हुंदी है एक कदे भी नेगेटिव नहीं हुंदी वस्तू द्वारा तै किती गई दूरी हमेशा वद्दी ही जान्दी है एक गती दी दिशा उते निर्भर नहीं कर दी इस दा ऐसाई यूनेट मीटर हाँ मीटर हुंदा है दो हिस्यां विचकार जणा सिद्धा रस्ता हुंदा है उस दे वस्तू कदी चल दी है ते कदे नहीं चल दी इस सिद्धे रस्ते दी लंबाई नो विस्थापन के आ जान्दा है इस दा माप गती विच पार्टिकल दी स्तिती दे बदलाव दे माप बराबर हुंदा है पोतिक विज्ञान दे अनुसार विस्थापन दा माप दो बिंदुवानू जोडन वाली जड़ी सिद्धी रेखा दे माप जा पहले ते अखीरले बिंदु दे विचकार ली सिद्धी रेखा दी दूरी दे बराबर हुंदा है गती दे पाथ दी दूरी इस दे बराबर हो भी सक्दी है अते नहीं ही हो सक्दी दूजे शब्दाँ विच विस्थापन दा माप दो बिंदुआ विचकार छोटी तो छोटी दूरी होंदा है। विस्थापन वेक्टर राशी जब वेक्टर कॉआंटिटी होंदी है। इसलई विस्थापन दी मातरा नू दूरी भी किया जानदा है। इस दा SI unit वी मीटर ही हुंदा है जदो कोई वस्तू एक ही दिशा भी जान दी है ता दूरी अते विस्थापन दे माप बराबर हुंदे हैं ज्यादा तर विस्थापन दा माप दूरी तो छोटा ही हुंदा है इस उधारन विच गड़ी दी पहली ते अखीरली स्थिती विखाई जा रही है गड़ी दा पाथ मुड़या होया है की तुसी मेंनू एस दी दूरी दस सक दे हो जो दूरी गड़ी पूरी कर दी है ओते ही पाथ दी सही लंबाई हुंदी है गड़ी तो पूरी कीती होई दूरी नू असी 10 किलोमीटर ले लेंदे हां एथे बिंदु A अते B दे विचकार विस्थापन 10 किलोमीटर तो छोटा होवेगा क्योंकि ओ मुडले अते अखीरले बिंदुआ दे विचकार सिद्धी रेखी दूरी दे बराबर हुन्दा है ओहो मुड के 10 किलोमीटर दी दूरी तै करेगी हुन विस्थापन दा माप ते पहला जिन्ना ही है पर उस दी दिशा बिलकुल उलट है इस तरह पूरे सफर विच विस्थापन दा माप सिफर दे बराबर रहनदा है अगले उधारण विच पैंडूलम दा बॉब जा गोला आपनी मद्य स्थितितों सिखरली स्थितिते जानदा है एथे बॉब द्वारा तै कीते गए रस्ते दी लंबाई उस दी दूरी है जदो की मद स्थिती तों सिखरली स्थिती तक दी सिद्धी रेखी दूरी उस दा विस्थापन है तुसी विखो एथे वी एदो में एक को जही नहीं हन हुन असी दूरी अते विस्थापन दे कुछ सुआल कर दे हां तुसी चल के अपने दोस्ते करगे जो की तो अडे कारतों 800 मीटर ते है फिर बाग बीच आए जो तो अडे कारतों 200 मीटर है अच्छा दस्व तुसी किन्नी दूरी ते गे हो ते तुसी किन्ना विस्थापन कीता है ए तुसी नापना है तुसी 800 जमा 600 मीटर दी दूरी ते गे जो की चोधा सो मीटर है अते तु आढ़ विस्थापन 200 मीटर होया इसे स्वाल विछ तुसी बाग विछ आउं धी था लेब्रेडी चलेगे जो तु आढ़ दोस दे करतो हों 200 मीटर है ते न पोगी तुसी किन्नी दूर गे आतेटवाडे करो किन्ना विस्थापन हो या इस विछ दूरि ते विस्थापन बडाबर हन जो की आटसो जमाटाई सो मेटर है मतलब की एक हजार पंजाह मेटर है जो दू तुसी लाइब्रेरी तो वापस का रहा है ता तुसी किन्नी दूरि तै कि ती ते तो अड़ा विस्थापन की होवेगा इस मिच दूरी बराबर होई एक हजार पंजा जमा एक हजार पंजा मीटर जो की दो हजार एक सो मीटर बनेया ते विस्थापन सिफर हो गया मैंनू लगदे की दूरी ते विस्थापन बारे तो अनु सार्यानु समझ आगया होवेगा हुन साड़ा अगला काम में ए देखना कि वस्तू किन्नी तेज गती नल चाल रही है उदारन एक दोड लगान वाला खिलाडी किन्ने समय विच कार पहुंच दै स्पेस शटल एक कंटे विच किन्ना सफर कर सकती है जदों तुसी अक्चप का उंदे हो तो अड़े आईलेट किन्नी तेजी नल चल दे हन एक किसे भी गती मान वस्तू बारे बड़े ही बुनियादी स्वालन जदों कोई वस्तू बराबर समय हिसियां विच बराबर दूरी नू एक सिद्धी रेखा विच पूरी कर दी है पामे समय दे हिस्से किन्ने वी छोटे होन जदों वस्तू समय दे बराबर हिस्यां विच सिद्धी रेखा विच ही वक वक दूरी नू पूरी कर दी है ताओ नान जूनिफार्म या असमान गती विच हुंदी है उस वस्तू दी गती बारे गल कर दे हां जड़ी यूनिफार्म गती विच होवे किसे वस्तू दी ओस्त गती या चाल द्वारा उस दी गती नू सब तो सुखे तरीके नाल ब्यान कीता जा सकता है आओ ओस्त चाल जाँ स्पीड दी परिभाशा तेख दे हां चाल दा ऐसाई यूनिट मीटर पर सेकिंड है समा ते दूरी पॉजिटिव हुंदे हां इसले चाल भी पॉजिटिव हुंदी है उदारन देख दे हां इक गड़ी इक बिन्दू तो चल के 200 मीटर दी दूरी वे सेकंड विच पूरी करके दूजिए बिन्दू ते पहुंची गड़ी दा ओस्त वेग होया 200 बटा वी बराबर 10 मीटर परती सेकंड इस तो कह सकते हां कि गड़ी दस मेटर प्रती सेकंड दी रफ्तार नल चल रही है। सते लगे समेदा अनुपात होंदा है। ओस्त वेग बराबर होंदा है। विस्थापन बटा लगे समेदे ए वी तों पछानेया जानदा है। सही वेग जानन लई सिर्फ इतना ही पता होना जुरूरी नहीं कि यो किन्नी तेजी नाल चल दी है। बलकि उस दी दिशा भी पता होनी जुरूरी है। हुंत वानो इस दा उदारन विखाऊंदे हा। तुसी फिर एक गड़ी वेख रहे हो। एहें एक बिंदू तो शुरू होके दूजे ते पहुंचती है। एहें 200 मीटर दी दूरी वी सेकंड विच पूरी कर दी है। जिस करके उस दा विस्थापन 100 मीटर है। उस दा उसत वेख विस्थापन अते लगग होई समेदे अनुपादे बराबर होवेगा। गड़ी दा उसत वेख बराबर होवेगा 100 बटा वी जां 5 मीटर प्रती सेकंड उस दी दिशा डखन पच्छमवल है। यूनिफार्म जहां एक समान गती विच ये वस्थु पॉसिटिव दिशावल जा रही है, ता उस दा वेख वी पॉसिटिव होवेगा। दूजे पास से जे उन नेगिटिव दिशा वाल जाएगी ता उस दा वेग भी नेगिटिव होवेगा असी कह सकते हां कि वेग चाल तों जैदा स्टीक जानकारी देंदा है क्योंकि उस विच दिशा भी शामल हुन दी है हुन असी एक सवाल देख दे हां एक खिलाडी सो मीटर दी दूरी बारा स्किंट विच चलया फिर रुक गया ते हुन होली होली चल के सठ स्किंट विच शुरू दी लकीर ते पहुंचया खिलाडी दे दिशा नू पासिटिव लेया जावे ता उस दी ओस चाल ते ओस वेग दसो उसने सो मीटर दूरी बारा स्किंट विच ते किती उस दी चाल होई सो बटा बारा जो की है आठ दिशमलव तिन तिन मीटर पर सेकेंड ते गती सिद्धी रेखा गती होई उस दा ओस वेग भी सो बटा बारा होया जो की आठ दिशमलव तिन तिन मीटर पर सेकेंड होया इत्थे ओस चाल ते ओस वेग किना है सो मीटर दूरी सट सेकेंड भी स्किंट विच ते किती उस दी ओस चाल होई 100 बटा सथ जो की है 1.6 meter per second अते उस दी गती negative दिशा भी चुन दी है उस दा ओस वेग है माइनस सो बटा सथ जो की माइनस एक दिशंबलव छे छे मीटर प्रति सेकेंड है इसे उदारन विच पूरे चक्कर लई ओस चाल ते ओस वेग की हन खिलाडी ने 200 मीटर दूरी 72 सेकेंड विच पूरी कीती है उस दी चाल होई 200 बटा 72 जो की 2.77 मीटर पर सेकेंड होई ते पूरे सफर विच उस दा विस्थापन सिफर होया इस करके उस दा वेग भी सिफर होया इस उदारन तों तुसी खिलाडी दी गती वेख ही है उस दा ओस दी गती नेगेटिव दिशाविच है ओस चाल अते ओस वेग विच समानतामा अते अंतर इस तरह हन किसे वस्तू दे ओस्त वेग नो असी उस दी पॉजिटिव दिशाविच ओस्त चाल भी कह सकदे हां चाल हमेश्या पॉजिटिव हों दी है और नेगेटिव नहीं हों दी वेग पॉजिटिव ते नेगेटिव दोनों हो सकदा है चाल सिर्फ एही दस दी है कि वस्तु किन्नी तेज चल दी है उस दी दिशा बारे कुछ नहीं दस दी वेग वस्तु दी चाल जान स्पीड अते दिशा दो में दस दी है चाल ते वेग दो में दे ऐसाई यूनिट एक को जेहन मीटर पर सेकेंड असी इत्थे चाल ते वेग दी एक समान गती जान यूनिफाम मोशन बारे गल कर रहे हैं सडक ते गड़ी दा वेग कदे एक को जया नहीं हुंदा ओ कदे बदा है कदे कटदा है सडक ते गड़ी दा वेग हमेशा बदल दा रहन दा है उस गती नू जानता तो वेगत गती यानि एक्सरलेटेड मोशन के आजान दा है जान आसमान गती यानि नान यूनिफाम मोशन के आजान दा है समेनाल विस्थापन दा बदलाओ वेग कर लाउंदा है इसे लई परवेग या एक्सरेलेशन वी समय नाल वेग दा बदलाओ हुंदा है ए ए नाल दर्साया जानदा है परवेग दा एससाई यूनिट मीटर पर सेकिंड स्केर हुंदा है हुन असी तानू उदारन विखाऊंदे हां तुसी वेख रहे हो एक गड़ी जोकी अरामती स्थीती तो चलना शुरू कर दी है अते उस दा मुडला वेग 0 किलो मीटर प्रती कंटा है ते उह सिद्धी रेखा विच चल दी हुई प्रवेग विच आ जान दी है अते अंतिम वेग गड़ी दा 72 किलो मीटर प्रती कंटे जान वी मीटर पर सेकेंड दस सेकेंड तो बाद हुनदा है बराबर वेग दे अंतर नू लग्डे होए समेतों पाग करके प्रवेग मिलदा है गड़ी दा प्रवेग बराबर हुनदा है वी बटा दस जा दो मेटर पर सेकेंड स्क्वेर असी कह सकते हैं कि गड़ी दो मेटर प्रती सेकेंड स्क्वेर दे प्रवेग नोल चल रही है वेग दी तरह परवेग भी पॉजिटिव नेगिटिव ते सिफर दे बराबर हो सकता है वेग विच पॉजिटिव जा नेगिटिव दा अर्थ हुंदा है कि वस्तू दी गती पॉजिटिव या नेगिटिव दिशा विच हुंदी है Lakin परवेग विज पोजिट अ